वहीं देश में त्योहारी सीजन चल रहा है। नवरात्र के बाद अब दिवाली, छठ पूजा की तैयारियां जोरों पर हैं, तो वहीं कोरोना भी फिर से रफ्तार बढ़ता दिखा रहा है। कोरोना का कहर कम होने का नाम नहीं ले रहा। एक के बाद एक नए मामले सामने आने से स्वास्थ्य विभाग की भी नींद उड़ गई है। कोरोना की फिर से तेज होती रफ्तार को देखते हुए रेलवे स्टेशन पर यात्रियों के कोरोना टेस्ट का अभियान चलाया जा रहा है। झारखंड के हटिया रेलवे स्टेशन पर भी इस अभियान के तहत कोरोना टेस्ट किया जा रहा है। बता दें कि शनिवार को हटिया रेलवे स्टेशन पर एक साथ पचपन यात्री कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद वहां हड़कंप मच गया। जानकारी के मुताबिक सभी यात्री तपस्विनी एक्सप्रेसवे और राउरकेला एक्सप्रेसवे से आए थे। तो पूरी तरह से कहा जा सकता है कि कोरोना के आंकड़े एक बार फिर से बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अभी नवरात्र का त्योहार अच्छे खासे तरीके से देश ने मनाया, लेकिन दीपावली पर कहीं ना कहीं एक बार फिर से कोरोना का जो साया है वो पड़ता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि एक के बाद एक मामले बढ़ रहे हैं। झारखंड की अगर बात करें तो झारखंड के हटिया रेलवे स्टेशन पर पचपन कोरोना मरीज मिले हैं। तपस्विनी और राउरकेला एक्सप्रेस से ये यात्री आए थे। ऐसे में स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट है, सबका यहाँ पर टेस्ट किया जा रहा है। उम्मीद है कि ये आंकड़े कम होंगे, लेकिन लापरवाही जो देखी जा रही है बाजारों में, रेलवे स्टेशन पर, बस स्टॉप पर, उसमें कहीं ना कहीं बदलाव करने की जरूरत है। सोचने की जरूरत है कि अगर इसी तरह से हम लापरवाही करते रहेंगे तो दीपावली के मौके पर या छठ पूजा के मौके पर ये संख्या बढ़ जाएगी। ऐसे में सार्वजनिक रूप से त्योहार मनाना बेहद मुश्किल हो सकता है। और आगे ये भी हो सकता है कि अगर आंकड़े इस तरह से बढ़ते रहे तो बहुत सारी चीजों पर स्टे भी लग सकता है, कुछ ऐसे नियम भी बनाए जा सकते हैं जैसा कि पिछले साल हमने देखा था। लेकिन इस बार उम्मीद बहुत ज्यादा है। ऐसे में लोगों को खुद से ही एक कदम आगे बढ़ाने की जरूरत है, लापरवाही को पीछे छोड़ना है, सक्रिय रहना है।